बहुत जल्दी रिया जेल जाएंगे। और जिस तरीके से रिया को अभी भी बचाने के लिए, अभी मैं एक न्यूज़ चैनल पे देख रही थी कि Kangana Ranaut को संजय राउत जी ने, मतलब इतने बड़े नेता हैं आप और इतने बड़े लोग आपको फॉलो करते हैं और इसके बावजूद आपने उनको हरामखोर लड़की, I am sorry to से आपके चैनल पे ये शब्द का प्रयोग करने से, लेकिन किसी महिला और लड़की के लिए आप गालियों का प्रयोग कर रहे हैं और इंडस्ट्री के लोग उसी संजय राउत के और Mumbai के लोगों के और इनके पक्ष में आ रहे हैं, उनका, उनका सपोर्ट कर रहे हैं, पर कंगना का सपोर्ट नहीं कर रहे। आप कंगना को खुलेआम धमकी देते हैं कि तुम Mumbai आके दिखाओ, तुम्हें Mumbai में रहने का अधिकार नहीं है। मतलब उनका एमएलए ये कहता है कि अगर तुम Mumbai में आई तो तुम्हारा मुंह तोड़ देंगे। अरे तुमने अगर कंगना को हाथ लगाया तो तुम्हारा मुंह। महाराष्ट्र जो है वो म-, शिवसेना की कोई बपौती या उनकी जागीर नहीं है, उनकी कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है। अब कंगना ने कह दिया कि मैं 9 तारीख को आ रही हूँ, जिसके बाप में दम है रोक के दिखाए। हम भी ये बात कह रहे हैं कि 9 सितंबर को Kangana Ranaut, जिसको हम झांसी की रानी के मा-, तौर पे जानते हैं, और उन-, उन्होंने वो अपनी छवि अपने देश में बनाई और लोग उनके प्रशंसक हैं, उनके पीछे पागल हैं, लोग उनको बहुत पसंद कर रहे हैं। आखिर क्या कारण है कि शिवसेना को लगातार लोग उनकी बुराइयां करते आए हैं? शिवसेना की ये जो हरकतें हैं, जो गुंडागर्दी है, खुलेआम लड़की को आप गाली दे रहे हैं, खुलेआम लड़की को आप कुछ कह रहे हैं। ये महिलाएं कहाँ थी? जो महिलाएं शिवसेना की जो महिलाएं हैं, जो उनकी महिला विंग है, वो महिलाएं कहाँ थी जब सुशांत के फैमिली में उनके बारे में कहा जा रहा था, उनकी बहन प्रियंका के बारे में कहा जा रहा था, जब इल्जाम लगाया जा रहा था तब आप चुपचाप थे। ये महिलाएं तब नहीं बोली। कंगना के लिए आप बोलने आ गई, कंगना को आप बीच सड़क पे चप्पलों से उनकी पोस्टर को पीट रहे हैं। ये जो तरीका है वो बिल्कुल ठीक नहीं है। देखिए सबका पर्दाफाश होना है, ये सबके सब जेल जाएंगे, मैं तो पहले दिन से कहती आई हूँ। और भगवान से मेरी यही प्रार्थना है कि Rhea Chakraborty छोटा मोहरा जरूर है, लेकिन Rhea Chakraborty को सब कुछ पता है, मैसी सब कुछ पता है रिया को। शिवाजी महाराज की जगह है और शिवाजी महाराज ने जिहादियों को और आतंकियों को मार मार के मराठाओं ने उस धरती से निकाला था, लेकिन फिर से अब कुछ जिहादी जो हैं वो Bollywood में बैठे हुए हैं, जिनका आईएसआईएस कनेक्शन भी है, जिनका पाकिस्तान से भी कनेक्शन है, सऊदी से भी कनेक्शन है, टर्की से भी कनेक्शन है। देश में इनको डर लगता है, टर्की, टर्की में इनको डर नहीं लगता। तो जो लोग ये कह रहे हैं कि कंगना को यहाँ आने का अधिकार नहीं है, मैं पूछती हूँ महाराष्ट्र के गृह मंत्री से, Anil Deshmukh जी से, कि सर आपने आमिर खान से क्यों नहीं कहा कि तुम्हें यहाँ रहने का अधिकार नहीं है? हाँ, शाह साहब से क्यों नहीं ये बात कही? आज कंगना के लिए आप ये बात आप रोक के दिखाइए, कंगना आएगी और पूरा देश उनके साथ है और किसी के बाप की बपौती नहीं जो महाराष्ट्र में किसी को आने से कोई रोक ले।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pyara Hindustan पे। जिस तरीके से आज Rhea Chakraborty के जो दो साथी हैं उनसे पूछताछ हो ही रही है और साथ में ये भी है कि Rhea Chakraborty को लेकर जिस तरीके से इन दोनों ने खुलासे किए हैं, चाहे वो Rhea Chakraborty के भाई हों और या फिर सैमुअल मिरांडा हो, बात सवाल ये भी है कि आखिरकार Rhea Chakraborty की गिरफ्तारी होगी। सवाल दो, नंबर दो ये भी है कि ड्रग्स का मामला आते ही आखिरकार उद्धव सरकार इतनी ज्यादा शांत क्यों हो जाती है? Sushant Singh राजपूत का मामला हो या फिर Kangana Ranaut का ड्रग्स को लेकर खुलासे की बात, तब तो शिवसेना के नेता तमाम तरीके से आकर बयान देते हैं और ये कहते हैं कि कंगना को महाराष्ट्र में रहने की इजाजत नहीं है, वो महाराष्ट्र में नहीं रह सकती क्योंकि वो Mumbai पुलिस के ऊपर सवाल जवाब उठाती है। और यहीं पर अगर इन नेताओं से ड्रग्स को लेकर सवाल पूछे जाते हैं तो ये अपने मुंह पर टेप लगा लेते हैं। तो इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Preeti Pandey और मैम से बात करेंगे इसी मुद्दे को लेकर। मैम, जिस तरीके से आपने देखा होगा कि अब सवाल ये है कि दो जो लोग थे वो गिरफ्तार हो चुके हैं और इन दोनों ने भी Rhea Chakraborty का नाम लिया है, तो Rhea Chakraborty की गिरफ्तारी आखिर कब तक होगी?
देखिए, मैंने पहले भी आपके चैनल पे कहा है मैसी कि मास्टरमाइंड इसमें अगर कोई है तो Rhea Chakraborty. आज भले उसका भाई, पहले तो इन्होंने किसी चैनल पे देखिए बैठा बैठे और उन्होंने वहाँ पे ये कहा कि मेरा ड्रग से या मेरे परिवार का ड्रग से कोई लेना देना नहीं है। आज आखिर नारकोटिक्स डिपार्टमेंट में शौविक के खिलाफ इतने सबूत इकट्ठा कर लिए, अभी उसको 9 सितंबर तक के लिए रिमांड पे भेजा है। तो ये दूध के धुले बिल्कुल भी नहीं थे। एक सुशांत के मरने के बाद सारा इल्ज़ाम सुशांत पे लगाना, अब वो तो आज है नहीं, अपनी सफाई में कुछ भी कह नहीं सकता, उसका परिवार निरंतर लड़ रहा है। लेकिन सबसे बड़ी अगर कोई मक्कार लड़की है जिसने उस लड़के को प्यार में झांसा, उसको धोखा दिया, उसको लूटा और ड्रग्स खुद लेते थे उसके पिता के और उसके चैट हैं जो पिता के लिए हैं, भाई बहन के दोनों के चैट हैं, वो सारा चैट का ठेकरा जो है वो उसने सुशांत पे लगा दिया। तो NCB के सामने देखिए सब कुछ सामने आ गया। यही अगर चाहती Mumbai पुलिस तो Mumbai पुलिस क्या इसका पता नहीं लगा सकती थी? तो अगर हम लोग Mumbai पुलिस के खिलाफ बोलते आए हैं, ये बोलते आए कि महाराष्ट्र सरकार और Mumbai पुलिस ने उस तरीके से काम नहीं किया जिस तरीके से उनको करना चाहिए, तो क्या गलत कहा?
और यहाँ पे Rhea Chakraborty को लेकर ये भी चीज़ें सामने आ रही हैं कि मैम इनका पूरा खानदान जो है, मतलब ये पूरी जो फैमिली है वो सारे ड्रग्स लेती थी और यहाँ पे इन्हें Sushant Singh राजपूत की फैमिली को बदनाम करने की कोशिश की जाती है। एक तरफ Sushant Singh राजपूत की फैमिली को बदनाम करती है Rhea Chakraborty, दूसरी तरफ पेड मीडिया और तीसरी तरफ ये महाराष्ट्र सरकार।
देखिए, मुझे बहुत आश्चर्य होता है क्योंकि न्यूज़ चैनल पे बैठ के उन्होंने ये कहा था, जो स्क्रिप्टेड इंटरव्यू दिया था कि सत्रह हज़ार की ईएमआई के लिए मुझे परेशानी है। एक लड़की सत्रह हज़ार की ईएमआई के लिए रो रही है, उसी तरह उसने देश के महंगे वकीलों में से एक वकील अपने पास रखा हुआ है। हाँ, सतीश जी बहुत महंगे वकीलों में से हो, तो नॉर्मली उनको अफोर्ड करना बहुत मुश्किल है। तो जिस लड़की की इतनी बड़ी फिल्में नहीं आई हैं, उतनी बड़ी पीआर एजेंसी यूएसए और कहाँ कहाँ वो सुशांत के बिलबोर्ड्स हटाए जा रहे हैं, जो उनकी बहन श्वेता ने भी अपने इंस्टा पे और ट्विटर पे लिखा है। तो आखिर रिया, रिया एक प्यादा है, रिया एक मोहरा है, रिया के पीछे बहुत बड़ा एक कनेक्शन है जो मुझे लगता है ईडी, नारकोटिक्स और सीबीआई बहुत जल्दी इनका सबका पर्दाफाश करेगी।
और मैम यहाँ पर जिस तरीके से खुलासे हो रहे हैं तो जनता का सवाल ये भी है कि आखिरकार Rhea Chakraborty की गिरफ्तारी कब तक होगी, क्या समझते हो मैम इसको लेकर?
अब मुझे लगता है कि कल उनको सम्मन भेजा जा चुका है, आज और कल में इनकी पूछताछ शुरू हो जाएगी। और जिस तरीके से सुबह छः बजे इनके यहाँ ताबड़तोड़ रेड पड़ी और इनको एक दूसरे से बचने और प्लानिंग करने का, स्क्रिप्ट लिखने का मौका नहीं मिला, बहुत जल्दी रिया जेल जाएंगी। और जिस तरीके से रिया को अभी भी बचाने के लिए, अभी मैं एक न्यूज़ चैनल पर देख रही थी कि Kangana Ranaut को संजय राउत जी ने, मतलब इतने बड़े नेता हैं आप और इतने बड़े लोग आपको फॉलो करते हैं और इसके बावजूद आपने उनको हरामखोर लड़की, I am sorry to से आपके चैनल पे ये शब्द का प्रयोग करने से, लेकिन किसी महिला और लड़की के लिए आप गालियों का प्रयोग कर रहे हैं और इंडस्ट्री के लोग उसी संजय राउत के और Mumbai के लोगों के और इनके पक्ष में आ रहे हैं, उनका, उनका सपोर्ट कर रहे हैं, पर कंगना का सपोर्ट नहीं कर रहे।
आप कंगना को खुलेआम धमकी देते हैं कि तुम Mumbai आके दिखाओ, तुम्हें Mumbai में रहने का अधिकार नहीं है। मतलब उनका एमएलए ये कहता है कि अगर तुम Mumbai में आई तो तुम्हारा मुंह तोड़ देंगे। अरे तुमने अगर कंगना को हाथ लगाया तो तुम्हारा मुंह हम।
मैम यहाँ पर एक तरफ ये इनकी party के ये जो जितने भी हैं, चाहे संजय राउत हो, Anil Deshmukh हो, तमाम नेता, और ये भी कह रहे हैं कि इसको लेकर हम कोर्ट जाएंगे, और दूसरी तरफ इन्हीं की party की जो महिलाएं हैं वो सड़क पर निकलकर मोर्चा निकाल रही हैं, रैलियां कर रही हैं, Kangana Ranaut को हम एयरपोर्ट पर नहीं आने लेंगे, Mumbai में पैर नहीं रखने देंगे। आखिरकार ये गुंडागर्दी क्यों, क्या इनका खरीद लिया है इन्होंने Mumbai?
देखिए, महाराष्ट्र जो है वो म-, शिवसेना की कोई बपौती या उनकी जागीर नहीं है, उनकी कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है। अब कंगना ने कह दिया कि मैं 9 तारीख को आ रही हूँ, जिसके बाप में दम है रोक के दिखाए। हम भी ये बात कह रहे हैं कि 9 सितंबर को Kangana Ranaut, जिसको हम झांसी की रानी के म-, तौर पे जानते हैं, और उन-, उन्होंने वो अपनी छवि अपने देश में बनाई और लोग उनके प्रशंसक हैं, उनके पीछे पागल हैं, लोग उनको बहुत पसंद कर रहे हैं। आखिर क्या कारण है कि शिवसेना को लगातार लोग उनकी बुराइयां करते आए हैं? शिवसेना की ये जो हरकतें हैं, जो गुंडागर्दी है, खुलेआम लड़की को आप गाली दे रहे हैं, खुलेआम लड़की को आप कुछ कह रहे हैं। ये महिलाएं कहाँ थी? जो महिलाएं शिवसेना की जो महिलाएं हैं, जो उनकी महिला विंग है, वो महिलाएं कहाँ थी जब सुशांत के फैमिली में उनके बारे में कहा जा रहा था, उनकी बहन प्रियंका के बारे में कहा जा रहा था, जब इल्ज़ाम लगाया जा रहा था तब आप चुपचाप थे। ये महिलाएं तब नहीं बोली। कंगना के लिए आप बोलने आ गई, कंगना को आप बीच सड़क पे चप्पलों से उनकी पोस्टर को पीट रहे हैं। ये जो तरीका है वो बिल्कुल ठीक नहीं है। देखिए, सबका पर्दाफाश होना है, ये सबके सब जेल जाएंगे, मैं तो पहले दिन से कहती आई हूँ। और भगवान से मेरी यही प्रार्थना है कि Rhea Chakraborty छोटा मोहरा जरूर है, लेकिन Rhea Chakraborty को सब कुछ पता है, मैसी सब कुछ पता है रिया को।
और मैम यहाँ पर सवाल ये भी है कि Kangana Ranaut ने जिस तरीके से कहा कि खानों का बड़ा वर्चस्व है Bollywood में और उन्हीं के अंतर्गत आकर ये महाराष्ट्र की सेना है, यानी कि शिवसेना है, वो इस तरीके के बयान इसीलिए दे रही है।
देखिए, जो महाराष्ट्र है वो शिवाजी महाराज की जगह है और शिवाजी महाराज ने जिहादियों को और आतंकियों को मार मार के मराठाओं ने उस धरती से निकाला था। लेकिन फिर से अब कुछ जिहादी जो हैं वो Bollywood में बैठे हुए हैं, जिनका आईएसआईएस कनेक्शन भी है, जिनका पाकिस्तान से भी कनेक्शन है, सऊदी से भी कनेक्शन है, टर्की से भी कनेक्शन है। देश में इनको डर लगता है, टर्की, टर्की में इनको डर नहीं लगता। तो जो लोग ये कह रहे हैं कि कंगना को यहाँ आने का अधिकार नहीं है, मैं पूछती हूँ महाराष्ट्र के गृह मंत्री से, Anil Deshmukh जी से, कि सर आपने आमिर खान से क्यों नहीं कहा कि तुम्हें यहाँ रहने का अधिकार नहीं है? हाँ, शाह साहब से क्यों नहीं ये बात कही? आज कंगना के लिए आप ये बात आप रोक के दिखाइए, कंगना आएगी और पूरा देश उनके साथ है और किसी के बाप की बपौती नहीं जो महाराष्ट्र में किसी को आने से कोई रोक ले।
और मैम यहाँ पर यह भी है कि जिस तरीके से कंगना ने, चाहे वो ड्रग्स माफिया को लेकर हो, Bollywood में नेपोटिज्म को लेकर हो, तमाम तरीके से बातें जिस तरीकों से वो अपनी बेबाकी से सारी चीज़ें सामने रखती हैं, तो उसको लेकर संजय राउत ये कहते हैं कि कोई पॉलिटिकल party है जो कंगना को सपोर्ट कर रही है, यानी कि वो सीधा सीधा BJP को, जो भी बंदा इनके खिलाफ बोलता है वो डायरेक्ट BJP में शामिल कर देते हैं ये लोग।
मुझे तो वैसे आज ये सोच के बहुत ख़राब लगता है कि आज बाला साहेब ठाकरे अगर ज़िंदा होते, जिनकी इतनी इज्जत है, लोग इनको इतना पूजते हैं और आज भी बाला साहेब के बाद नहीं रहने के बावजूद लोग उनकी इतनी इज्जत करते हैं, आज उनकी party शिवसेना को मतलब बेइज्जत कर दिया है और जिस तरीके से वो महिलाओं पे वार करते आए, एंटी नेशनल्स को सपोर्ट करते आए, जिहादियों को सपोर्ट करते आए, आज शिवसेना ने खुद अपनी इज्जत ख़त्म कर ली है और इनकी अब अब इनका मुंह और इनका पर्दाफाश हो रहा है। इनको लोग सामने से समझ रहे हैं कि अब ये सत्ता की कुर्सी पर बैठने के लिए, सिर्फ वो सत्ता में आने के लिए, चीफ मिनिस्टर की कुर्सी बचाने के लिए किसी हद तक जाएंगे।
और मैम यहाँ पे सवाल ये भी है कि जिस तरीके से संजय राउत हो, मान शिंदे हो, ये किस तरीके से क्यों हर इंसान उस इंसान की आवाज़ दबाने की कोशिश करते हैं जो ड्रग्स को लेकर बोलता है या फिर नेपोटिज्म या फिर सुशांत के लिए आवाज़ उठा रहा है।
आपने देखा होगा मैसी कि जिस दिन कंगना ने ड्रग्स के ऊपर एक इंटरव्यू दिया नेशनल टेलीविजन पे, अचानक से ऐसा हुआ कि राजनेता, Bollywood के लोग, माफिया, ये सारे कंगना के खिलाफ बिल्कुल बैंग ऑन हो गए। Bollywood में जो ड्रग्स इतने दिनों से चल रहा है उसका पर्दाफाश होना बहुत ज़रूरी है और ये जितने आ रहे हैं ना आज बोल रहे हैं, आधे से ज़्यादा इस ड्रग्स में लिप्त हैं, इसलिए डरे हुए हैं।
मैम एक और सवाल कि Rhea Chakraborty के लिए जितनी लोग, ये महिलाएं हों या फिर एक्ट्रेस हों, ये जितने भी Bollywood में से आ रहे हैं, मैं बात कर रही हूँ मैम, अभी आपने हाल ही के दिनों में देखा होगा विद्या बालन जैसे लोग और Sonam Kapoor ये कहती हैं कि सुअरों से हमें लड़ना नहीं चाहिए क्योंकि सुअरों को हमारे ऊपर कीचड़ लग जाता है और सुअरों को ये चीज़ पसंद है, इस तरीके की बातें करते हैं। और दूसरी तरफ ये Rhea Chakraborty और ये तमाम तरीके की Rhea Chakraborty को सपोर्ट करते हैं विद्या बालन जैसे और तापसी पन्नू जैसे लोग और स्वरा भास्कर जैसे लोग।
विद्या बालन जी का आपने नाम लिया, विद्या बालन जी तो नेपोटिज्म का खुद प्रोडक्ट है। उनके तो पति, उनके देवर, वो सारे कुछ उसी Bollywood में हैं और वो फिल्में भी शायद उन्हीं की वजह से पाती हैं और प्रोड्यूसर, डायरेक्टर सब उनको फिल्में इसलिए देते हैं क्योंकि खुद वो नेपोटिज्म का प्रोडक्ट है। सुशांत तो बाहर से आया था, कंगना तो बाहर से आए थे। तो देखिए पर्दाफाश होना इसलिए ज़रूरी है कि जो ये स्वरा भास्कर है, जो एंटी नेशनल में सीए के प्रोटेस्ट में प्लेकार्ड लेके चले जाते हैं, जेएनयू चले जाते हैं, शाहीन बाग चले जाते हैं, तो धीरे धीरे मुझे लगता है कि ये Bollywood का सफाया हो रहा है और एक साल में आप एक नया Bollywood देखेंगे जो इस्लामीकरण के नाम पर इन्होंने पूरे Bollywood पे कब्जा कर रखा है और ये सेक्युलर Bollywood नहीं है जहाँ पे सारे लोग हैं। अभी पीछे मैं गोविंदा जी का एक इंटरव्यू देख रही थी जिसमें गोविंदा जी की फिल्में 12 साल से फ्लोर पे नहीं आ रही हैं और उनकी गोविंदा जैसा एक्टर जिसको पूरी दुनिया में जिसका लोहा है, उस गोविंदा जी की फिल्में अगर ये लोग नहीं आने दे रहे तो जरा सोचिए कि जिहाद किस तरह से हावी है। तो इन जिहादियों को जेल जाने की जरूरत है और कंगना के साथ तो पूरा देश है, वो तो है रानी लक्ष्मीबाई।
और मैम जो मैंने अभी एक, मैं फिर से इस क्वेश्चन को रिपीट करूंगी मैम, जो Sonam Kapoor ने कहा।
जी देखिए, Sonam Kapoor जैसे ही मुंह खोलती हैं, मतलब अगर वो अपने पापा की पिता की बेटी ना होती, अगर वो अनिल कपूर की बेटी ना होती, पापा की परी ना होती, तो Sonam Kapoor ना कोई बहुत बड़ी एक्ट्रेस है, ना उनकी कोई बहुत बड़ी उपलब्धि है। पिता के पैसों पे पल रहे हैं, पिता के पैसों पे बहुत बड़े स्टार हैं, पिता के पैसों पे आप फैशन दिखाते हैं। Kangana Ranaut ने तो वो, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि मैं तीन हज़ार रुपये लेके Mumbai आई थी, तो तीन हज़ार से लेके आज पैंतीस या चालीस करोड़ का उन्होंने घर खरीदा Mumbai में। वहाँ तक का सफ़र जो उस लड़की का, उसके आगे Sonam Kapoor शून्य है। और वो मुंह खोलती हैं तो जो उन्होंने सुअर कहा है, Kangana Ranaut को कहा है या जिसको भी कहा, तो वो अपने ही लोगों का नाम ले रही हैं, उसमें कंगना की कोई गलती नहीं है, जो उनके दिमाग में है वो वही बोल रही हैं।
धन्यवाद मैम।